हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं aziz shaikh, आप देख रहे हैं movies talk Channel, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं केजीएफ के चैप्टर 2 के review के बारे में, जिसके क्विक review में मैंने आपको ये बात बिल्कुल साफ साफ बता दी है कि फिल्म थिएटर में मस्ट वॉच है, जिन्हें मासर्स ऑडियंस को बहुत ही ज्यादा ध्यान में रखकर बनाया गया है। जिस हिसाब में फिल्म में कई सारी प्रॉब्लम भी है, जिसकी ऑनेस्टी के साथ मैं इस वीडियो में बात करूंगा। लेकिन उससे पहले आ जाए कहानी पर, तो कहानी की कंटिन्यूएशन चैप्टर वन के बाद की ही है, जिसमें रॉकी ने गरुड़ा को मारकर अपना कब्जा केजीएफ पर बना लिया है। लेकिन अब वो इसे मेंटेन करने में कामयाब होता भी है या नहीं, और उसका सामना अब आने वाली किस मुसीबतों से है जिनका डटकर वो सामना करता भी है या नहीं, उन्हीं सभी डिटेल्स का पता लगाने के लिए आपको ये फिल्म थिएटर में जाकर देखनी होगी, जिसकी लेंथ ऑलमोस्ट तीन घंटे की है। जिस फिल्म में वॉयलेंस भरे पड़े हैं, लेकिन फिर भी फिल्म आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हो। क्यों तो चलिए अब उन सारी की सारी डिटेल्स पर बात करते हैं, और इससे पहले बनेगी अब मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो आज की तारीख में मास ऑडियंस को ध्यान में रखकर फिल्में किस तरीके से बनाई जानी चाहिए, उसका एग्जांपल KGF Chapter 1 में हमने देखा था, जिसकी कंटिन्यूएशन अब बजट के हिसाब से बढ़ाकर चैप्टर 2 में दिखाई गई है, जिसे मैं इस साल की एक काफी परफेक्ट मासी ऑडियंस की बनाई गई फिल्म कहूंगा, जिसे मास ऑडियंस के साथ साथ बाकी सभी ऑडियंस भी अच्छा खासा एंजॉय करेगी। भले से ही फिल्म में कितने भी सारे लूप क्यों ना हो, लेकिन फिल्में लोग एंटरटेन के लिए देखते हैं और ये फिल्म एंटरटेन से भरी पड़ी है। बाकी फिल्म की कहानी जहाँ सभी लोगों को पसंद आएगी, तो कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्हें इस तरीके की कहानी स्क्रीन पर देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि उनका मानना यही है कि ऐसी फिल्मों को देखकर आज के यूथ और वो लोग बिगड़ते हैं जो लोग इन फिल्मों के फैशन को फॉलो करना शुरू कर देते हैं। और इसके अलावा फिल्म में रॉकी जो कुछ भी करता है वो वैसी ऑडियंस को बिल्कुल भी हजम नहीं होता, जिससे आपको क्या मुझे भी कोई फर्क पड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा इस फिल्म को एंटरटेनमेंट के हिसाब से बनाया गया है, जिसमें ये फिल्म अपना हंड्रेड परसेंट दे रही है। बाकी रही बात फिल्म के कैरेक्टर को देखकर उसके पैशन को फॉलो करने की, तो वैसे फॉलोअप को ट्रेंड कहा जाता है, जिसका बुखार लोगों को चढ़ता और बहुत जल्दी उतरता भी है। लेकिन तेरे नाम का राधे एक अलग ही लेजेंड था जिसे लोग आज भी फॉलो करते हैं। लेकिन रॉकी भाई भी कम नहीं, लेकिन फिर भी ट्रेंड तो ट्रेंड है, जिसमें आज इसका तो कल किसी और फिल्म का रहेगा। जिन बेकार बातों से अब सीधे आते हैं फिल्म के पॉइंट पर, तो फिल्म की प्रेजेंटेशन स्क्रीन पर बहुत ही ज्यादा अच्छी है, यानी कि फिल्म के सिनेमैटिक लेवल पहले पार्ट के मुकाबले में बहुत नहीं बल्कि काफी ज्यादा इंप्रूव कर दिए गए हैं, जो आप स्क्रीन पर देखकर लार्जर देन लाइफ लगते हैं। इसके अलावा उसमें फोटो, कलर करेक्शन और अच्छी खासी एडिटिंग भी अपना कमाल दिखाती है, जिसके पेस में आप बिल्कुल भी बोर ना होते हुए इस फिल्म को बहुत ही ज्यादा इंजॉय करोगे। हालांकि पकड़ फिल्म की फर्स्ट हाफ से ज्यादा सेकंड हाफ में बनती है, जिसके बाद ये फिल्म रुकने का नाम तक नहीं लेती। उसके अलावा कैमरा के जिस तरीके के शॉट्स एक्शन में यूज किए गए हैं वो अब भी शेकी एंगल को बिल्कुल भी नहीं छोड़ रहे, जो कि इस फिल्म के थोड़े माइनस पॉइंट में गिना जाएगा। लेकिन फिर भी इस फिल्म के काफी परफेक्ट एंटरटेनमेंट के हिसाब से वैसी चीजें भी नजरअंदाज की जा सकती है, जिसमें फिल्म की लेंथ भी शामिल है। बाकी रॉकी जो कुछ भी करता है भले से ही वो समझ के परे क्यों ना हो और अनबिलीवेबल भी, जिसे स्क्रीन पर देखने पर जब मजा आता है तो उन सभी की सभी चीजों को उठाकर दिमाग की खिड़की से बाहर फेंक देना चाहिए। और अब जहाँ पर थोड़ी बहुत डिसअपॉइंटमेंट की बात हो ही रही है तो कुछ और पॉइंट को भी ऐड कर देते हैं, जिसमें फिल्म में पास्ट और प्रेजेंट का जो एंगल डाला गया है वो अब भी पहले पार्ट की तरह थोड़ा कंफ्यूजिंग है, लेकिन फिर भी यहाँ पर मेकर्स की तरफ से इस बार डेट को मेंशन कर कर थोड़े बहुत सीन में हमारी उस मिसअंडरस्टैंडिंग को दूर कर दिया गया है, जिस पर ज्यादातर तो ऑडियंस की नजर नहीं जाएगी। बाकी बात करें कैरेक्टर डेवलपमेंट की, तो यहाँ पर यश के कैरेक्टर के अलावा बाकी जितने भी कैरेक्टर्स को इस फिल्म में इंट्रोड्यूस करवाया गया है, नो डाउट सभी की प्रेजेंटेशन हमें स्क्रीन पर बहुत ही अच्छी तरीके से नजर आती है, बट फिर भी जो डेवलपमेंट है वो सिर्फ और सिर्फ यश के कैरेक्टर को ही दी गई है और वो फिल्म में जो कुछ भी करता है हमें ये श्योरिटी रहती है कि उसे कुछ नहीं होगा। और इसी कारण से कहीं ना कहीं फिल्म के काफी मायने से ट्विस्ट हमारे सामने पहले ही रिवील होते हुए लगते हैं, बट इतने ज्यादा भी नहीं क्योंकि उन्हें भी मैनेज फिल्म में बहुत ही अच्छी तरीके से किया गया है। बाकी बात रही विलेंस की, तो फिल्म में सारे के सारे विलेंस रॉकी के कैरेक्टर को एक हद तक ही टक्कर दे पाते हैं, जिसके बाद उनका ड्राफ्ट जब नीचे गिरता है तो उठने का नाम नहीं लेता। और ऐसी ही प्रॉब्लम संजय दत्त के अधीरा के कैरेक्टर में भी है, जिसे लेकर जितनी भी बड़ी बातें की गई थी वो अगेन उसके फर्स्ट हाफ तक ही अच्छी लगती है, बट सेकंड में उस कैरेक्टर और नाम का कोई भी यूज नहीं किया गया। यानी अगर देखा जाए तो फिल्म के सेकंड हाफ में यश को जो थोड़ी बहुत टक्कर दी है वो रमिका सेन का कैरेक्टर है, जिसके बाद की बाकी की चीजें आप काफी आसानी से प्रेडिक्ट भी कर सकते हो। और इसके अलावा फिल्म में एक छोटा सा पोस्ट क्रेडिट सीन भी डाला गया है जो आपकी एक्साइटमेंट के लेवल को और भी ज्यादा बढ़ा देगा। बाकी गूज बम के मोमेंट से ये फिल्म भरी पड़ी है, जिसका अगर पूरा क्रेडिट किसी को ईमानदारी से जाता है तो वो है फिल्म के कमाल के बीजीएम को, जो खाली से खाली मोमेंट में भी जान भरने में पीछे बिल्कुल भी नहीं हटते। यानी एक सिंपल से डायलॉग के सीन को भी बीजीएम के जरिए ही उठाया गया है। और अगेन ये सारी की सारी टेक्निक इसलिए यूज की जाती है ताकि ऑडियंस थिएटर में बैठे बैठे बिल्कुल भी बोर ना हो। और गेस what, ये फंडा बहुत ही अच्छी तरीके से काम भी करता है। बाकी जिन्हें इतना लाउड म्यूजिक नहीं पसंद तो उनके लिए ये फिल्म देखने के बाद थोड़ी बहुत सरदर्द तो रहेगी ही। और इसके अलावा फिल्म में जो लव का एंगल डाला गया है, और हाँ रॉकी के अपोजिट लीड में एक्ट्रेस भी, उन्हें फिल्म में पूरी तरीके से वेस्ट किया गया है और उनके सारे के सारे लव के एंगल को भी, जिसमें गाने का पोर्शन इतना अचानक निकल कर आता है कि हमें भी पता नहीं चलता कि बाकी गानों के साथ जैसा ट्रीटमेंट रखा गया था उसमें इस गाने में इस तरीके की चूक क्यों हो गई, क्योंकि बाकी गानों को फिल्म की कहानी के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से मर्ज किया गया है, लेकिन उस लव के सॉन्ग को बिल्कुल भी नहीं, जो कहीं ना कहीं फिल्म की लेंथ ही बढ़ाती है। बाकी अब फिल्म की और डिटेल में इसकी रेटिंग के टाइम पर डिस्कस कर लेता हूँ, जिनमें अगर मैं बात करूँ फिल्म के एक्शन की तो कुछ शेकी कैमरे के एक्शन के अलावा जो बाकी के एक्शन फिल्म में डाले गए हैं, अगेन कमाल के बीजीएम को ऐड कर कर जिन्हें बड़ी स्क्रीन पर देखने में काफी ज्यादा मजा आता है, तो उस हिसाब से इस फिल्म के एक्शन की रेटिंग पांच में से साढ़े चार स्टार की बनती है। बाकी बात रही फिल्म की कॉमेडी की, तो वो फिल्म में काफी माइनर है, जिसके चलते मैं इस फिल्म को पांच में से आधे स्टार की रेटिंग तो दूंगा ही। और इसके अलावा बात करें फिल्म के ड्रामा की, तो ड्रामा के लिए ये फिल्म पांच में से तीन स्टार डिजर्व करेगी और ऐसी ही तीन स्टार की रेटिंग मैं इस फिल्म के सस्पेंस को भी दूंगा, जिसके ट्विस्ट एंड टर्न्स आपको भी काफी ज्यादा पसंद आएंगे, क्योंकि कुछ पॉइंट पर जाकर भले से ही ये फिल्म प्रेडिक्टेबल क्यों ना हो जाए, जिसके बाद भी आप फिल्म के उस अलग से ट्विस्ट को बिल्कुल भी गेस नहीं कर पाओगे। और हाँ, रॉकी की कई सारी चालों को भी, और इसका पता तो आपको फिल्म देखकर चलेगा। जिसके बाद आ जाए सिर्फ और सिर्फ फिल्म के थ्रिल पर, तो हॉरर के हिसाब से नहीं बल्कि एक्शन और कमाल के बीजीएम को जिस तरीके से इस फिल्म में डाला गया है वो नो डाउट किसी थ्रिल से कम नहीं है। इसलिए इस कैटेगरी में मैं इस फिल्म को अगेन कहूंगा एक्शन के हिसाब से पांच में से चार स्टार की रेटिंग दूंगा। जिसके बाद बात करें मास ऑडियंस की, तो मास ऑडियंस की नजर में ये फिल्म ए प्लस की कैटेगरी डिजर्व करती है, यानी कि एक परफेक्ट स्कोर। जिनसे हटकर आ जाए क्रिटिक्स पर, तो क्रिटिक्स की नजरों में ये फिल्म बी प्लस की रेटिंग डिजर्व करेगी, क्योंकि क्रिटिक्स को भी ये फिल्म पसंद आ रही है। जिनसे हटकर मैं इस फिल्म को सीधे सीधे ए की कैटेगरी में रखूंगा, जिस कारण से ये फिल्म मस्ट वॉच बनती है। और मैं क्या आप भी चाहोगे कि इसी तरीके की फिल्म आगे साउथ इंडस्ट्री से लेकर बेशरम बॉलीवुड भी कुछ हद तक देने की कोशिश करे, बट फिलहाल तो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। K G F के चैप्टर टू को लेकर, जिस बारे में अब आपकी राय मुझे कमेंट में चाहिए, क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूं aziz shaikh, आप देख रहे थे movies talk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी अब मैं मिलूंगा जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए। और टिल then bye.